दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, कौरवों ने मिलकर अभिमन्यु का वध अर्जुन की अनुपस्थिति में किया था, लेकिन अर्जुन ने कर्ण के पुत्र वृषसेन का वध कौरवों व कर्ण के सामने किया था और अर्जुन ने कर्ण को चुनौती दी थी कि वे उसके पुत्र को उसके सामने मारेगा, वे उसे बचा सके तो बचा ले। और साथ ही आप ये भी जानेंगे कि वृषसेन ने किस प्रकार नकुल और भीम को अपने युद्ध कौशल से परास्त कर दिया। तब दोनों ने उससे परेशान हो अर्जुन को उसका वध करने को कहा। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन दबा दे ताकि जो भी नया नोटिफिकेशन आए सबसे पहले आपको मिले। और आप कमेंट करके बता सकते हो कि आप नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं। जब भीम ने दुशासन का वध कर दिया तो धृतराष्ट्र के दस पुत्रों ने भीम पर बाणों की बौछार कर दी। भीम को गुस्सा आया और उसने दस भालों से उन दसों को यमलोक पहुंचा दिया। ये देखकर कर्ण भी भीम से भयभीत हो गए। ये देखकर कर्ण के पुत्र वृषसेन ने पांडवों पर धावा बोल दिया और क्रोध से भरे हुए वृषसेन ने भीम पर धावा बोला, जो हाथ में गदा लिए कौरवों की सेना से युद्ध कर रहे थे। ये देखकर नकुल ने वृषसेन पर प्रहार किया और अपनी तीरों से उसे छलनी कर दिया। एक सुर के द्वारा वृषसेन के ध्वज को काट डाला और भाले के प्रहार से उसके धनुष को तोड़ डाला। तब वृषसेन ने दूसरा धनुष उठाया और नकुल को तीरों से बींद डाला। वृषसेन अस्त्र विद्या का ज्ञाता था, इसलिए उसने नकुल पर दिव्यास्त्रों की वर्षा कर दी और नकुल के घोड़ों को मौत के घाट उतार दिया। नकुल रथ से उतरकर युद्ध करने लगे और उन्होंने दो हजार योद्धाओं को काट डाला। नकुल को वृषसेन ने अपने बाणों से बींद डाला। घायल नकुल ने वृषसेन को भी बींद डाला। नकुल भीम की सुरक्षा में अद्भुत पराक्रम प्रकट करते हुए कौरव सेना का विनाश करने लगा। वृषसेन ने नकुल को अठारह बाणों से घायल कर दिया। नकुल कर्णपुत्र वृषसेन को मारने के लिए उसकी ओर दौड़े, लेकिन वृषसेन ने अपने पैने बाणों से उन्हें ढक दिया। नकुल ने उसके बाण समूह को व्यर्थ करते हुए युद्ध में अद्भुत पैतरे दिखाने लगे। नकुल तलवार का अद्भुत प्रदर्शन करते हुए आगे बढ़ रहे थे। तब वृषसेन ने नकुल की ढाल को बाणों द्वारा नष्ट कर दिया। उसके बाद छह बाणों द्वारा उसने नकुल की तलवार के टुकड़े टुकड़े कर दिए। साथ ही उसने नकुल की छाती को छह बाणों से छलनी कर दिया। तब नकुल छलांग लगाकर भीम के रथ पर चढ़ गए। क्रोधित वृषसेन ने भीम और नकुल दोनों पर बाण समूह की वर्षा कर दी। तब भीम ने अर्जुन से कहा, देखो नकुल वृषसेन से पीड़ित हो गया है। कर्ण का ये पुत्र हमें बहुत सता रहा है। तुम इस कर्णपुत्र पर आक्रमण करो। जब अर्जुन भीम की बात सुनकर जा रहे थे तब नकुल भी पास आए और उन्होंने अर्जुन से कहा, भैया आप इस वृषसेन को शीघ्र मार डालिए। नकुल के ऐसा कहने पर अर्जुन के आदेश पर श्री कृष्ण ने रथ वृषसेन की ओर तीव्र वेग से हाँक दिया। नकुल के पुत्र शतानिक ने कौरवों की सेना पर आक्रमण कर दिया। कलिंग राज के पुत्र ने शतानिक को तीखे बाणों से शत विशत कर दिया। ये देखकर नकुल को बड़ा क्रोध आया और उसने कलिंग राजकुमार का एक शुर के द्वारा मस्तक काट दिया। ये देख वृषसेन ने लोहे के तीन बाणों से शतानिक को घायल कर दिया।
फिर उसने अर्जुन को तीन, भीम को तीन और नकुल को सात और साथ ही श्री कृष्ण को बारह बाणों से बींद डाला। vrishsen के इस पराक्रम को देखकर कौरव सेना को हर्ष हुआ। वे भूरी भूरी उसकी प्रशंसा करने लगे, लेकिन जो योद्धा अर्जुन के पराक्रम को जानते थे वे निश्चित रूप से समझ गए कि अब ये vrishsen आग की आहुति बन जाएगा। ये देखकर अर्जुन ने vrishsen पर आक्रमण कर दिया। उस समय vrishsen कर्ण के सामने खड़े थे। अर्जुन को अपनी ओर आते देख vrishsen भी अर्जुन की ओर दौड़े। फिर vrishsen ने अर्जुन को एक तीखे बाण से घायल करके जोर जोर से गर्जना करने लगा। इसके बाद vrishsen ने भयंकर बाणों द्वारा अर्जुन की बाईं भुजा के मूल भाग पर पुनः प्रहार कर दिया तथा नौ बाणों से श्री कृष्ण को चोट पहुंचाकर दस बाणों से पुनः अर्जुन पर प्रहार कर दिया। vrishsen के बाणों से आहत होकर अर्जुन को गुस्सा आया और फिर उन्होंने मन ही मन कर्ण कुमार के वध का निश्चय किया। तब अर्जुन ने युद्ध के मुहाने पर शीघ्रतापूर्वक तीरों से प्रहार प्रारंभ किया। उस समय उनकी आंखें गुस्से से लाल हो गई थी और वे यमराज जैसे शत्रुओं को भी मार डालने में समर्थ थे। उस समय उन्होंने मुस्कुराते हुए वहां कर्ण, दुर्योधन, अश्वत्थामा आदि सब वीरों को लक्ष्य करके कहा, कर्ण, आज युद्ध स्थल में मैं तुम्हारे देखते देखते उस उग्र पराक्रमी वीर vrishsen को अपने पैने बाणों से यमलोक भेज दूंगा। मेरा वेगशाली वीर महारथी अभिमन्यु अकेला था, मैं उसके साथ नहीं था। उस अवस्था में तुम सब लोगों ने मिलकर उसका वध किया था। तुम्हारे उस कर्म को सब लोग खोटा बताते हैं, परंतु आज मैं तुम सब लोगों के सामने vrishsen का वध करूंगा। अपने इस पुत्र को बचा सको तो बचा लो। मैं अर्जुन आज रणभूमि में पहले उग्र वीर vrishsen को मारूंगा और फिर तुम्हारा वध करूंगा। कर्ण, तू ही इस कलह की जड़ है। दुर्योधन का सहारा मिल जाने के कारण तेरा घमंड बढ़ गया है। आज रण क्षेत्र में मैं हठपूर्वक तेरा वध करूंगा, जिसके अन्याय से ये महान संहार हुआ है। उस नराधम दुर्योधन का वध भीमसेन करेंगे। ऐसा कहकर अर्जुन ने अपने धनुष को पहुंचा और कर्ण के पुत्र vrishsen का वध करने के लिए युद्ध में उसी को लक्ष्य बनाकर बाणों का प्रहार करने की और कर्ण पुत्र vrishsen का वध करने के लिए युद्ध में उसी को लक्ष्य बनाकर बाणों का प्रहार आरंभ किया। अर्जुन ने हंसते हुए उसे दस बाणों से उसके मर्म स्थानों में निर्भीक होकर आघात किया। फिर चार तीखे छुर्रे से उसके धनुष को, दोनों भुजाओं को और मस्तक को काट डाला। अर्जुन के बाणों से आहत हो भुजाओं और मस्तक से रहित होकर vrishsen उसी प्रकार रथ से नीचे पृथ्वी पर गिर पड़ा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं।